साथियों, हम पाठ दस का अध्ययन कर रहे थे, जिसका शीर्षक है अपूर्व अनुभव। यह एक मूल रूप से जापानी भाषा में लिखा गया संस्मरण है, जो क्या है, तोतो चान नाम की बुक से लिया गया है। ये किससे लिया गया है? तोतो चान नाम की बुक से लिया गया है। इस पुस्तक में एक ऐसी पाठशाला के बारे में बताया गया है जो बहुत ही अद्भुत है, बहुत ही अलग सी पाठशाला है। वहाँ के बच्चों के लिए पेड़ों के नीचे पढ़ने की जगह होती है, उनके खेलने के सिर्फ पेड़ों पर चढ़ना वगैरह खेलना होता है। इस तरह से वो बिल्कुल अलग पाठशाला का इसमें वर्णन किया गया है। हमने इस कहानी को पढ़ना प्रारंभ कर दिया था। इसमें दो दोस्त होते हैं, एक यासुकी चान और एक तोतो चान होती है। तोतो चान नाम की लड़की, यासुकी चान लड़का है जो पैरों से, पैरों में जिसके क्या हो रखा है, पोलियो हो रखा है। तो वो उस पाठशाला के अंदर क्या होता है, सारे बच्चे जो हैं उन्होंने क्या कर रखा है, अपना अपना एक पेड़ बांट रखा था और जैसे ही छुट्टी होती है सब क्या करते थे, अपने अपने पेड़ पर चढ़ जाते थे। लेकिन यासुकी चान क्योंकि पोलियो से ग्रस्त था तो ना तो उसने कोई भी पेड़ अपने लिए रख रखा था, ना तो अपना अधिकार पेड़ पे जमा रखा था, ना ही वह किसी के पेड़ पर चढ़ पाता था। लेकिन तोतो चान के मन में जिज्ञासा थी कि वह यासुकी चान को पेड़ पर चढ़ाए और वहां पर चढ़ने के बाद जो दृश्य दिखते हैं उनको दिखाए। तो इस तरह से उन्होंने एक दिन योजना बनाई। उसने यासुकी चान, गर्मियों की छुट्टियों में यासुकी चान को वह बुलाती है और अपने पेड़ पर चढ़ने के लिए आमंत्रित करती है। तो किस तरह से वह लड़की कोशिश करती है यासुकी चान को पेड़ पर चढ़ाने के लिए। पहले सीढ़ी लेकर आती है, जब सीढ़ी से नहीं चढ़ा जाता है तो वह फिर क्या करती है, सीढ़ी से चढ़ाने की कोशिश करती है। सीढ़ी से वह नहीं चढ़ पाता है तो तिपाया जो सीढ़ी होती है वह लेकर आती है, उसके ऊपर चढ़ा करके खुद नीचे से पूरा बल लगाती है और उसे ऊपर चढ़ाने की कोशिश करती है। अंत तक वह द्विशाखा तक पहुंच जाता है, यासुकी चांद द्विशाखा तक पहुंच जाता है। इस तरह से आगे हम पढ़ते हैं कि वह क्या पूरी शक्ति के साथ जूझ रहा था और आखिर तक वह क्या हो गया, ऊपर पहुंच गया। आगे हम पढ़ते हैं, हुर्रे, पर उसे अचानक सारी मेहनत बेकार लगी। क्या कहती हैं, क्या कह रहे हैं कि उसे क्या सारी मेहनत ही बेकार लगी। क्यों? तोतो चांद जो है, तोतो चांद को सीढ़ी पर से छलांग लगाकर, तोतो चांद जो है वह तो सीढ़ी पर से छलांग लगा करके द्विशाखा पर पहुंच गई, पर यासुकी चांद को सीढ़ी से पेड़ पर लाने की हर कोशिश बेकार रही। यासुकी चांद सीढ़ी तक तो चढ़ गया था ऊपर तक सीढ़ी के, लेकिन सीढ़ी से पेड़ तक चढ़ने में उसे उसकी सारी कोशिश बेकार लगी। यासुकी चांद सीढ़ी थामे तोतो चांद की ओर ताकने लगा। सीढ़ी को पकड़े हुए ही तोतो चांद की ओर देखने लगा। तोतो चांद की रुलाई छूटने को हुई। क्यों? क्योंकि उसने सीढ़ी तक चढ़ाने में उसको बहुत मेहनत करी थी ऊपर तक चढ़ाने में। अब वह सीढ़ी से पेड़ तक नहीं आ पा रहा था।
तो एक बार तो तोतो तोतो चान रोने को हुई। उसने चाहा कि यासुकी चान को अपने पेड़ पर आमंत्रित कर तमाम नई नई चीज़ें दिखाए। वह क्या चाहती थी? यासुकी चान को अपने पेड़ पर आमंत्रित करके जितनी भी नई चीज़ें पेड़ पर से दिखती हैं वह दिखाए, पर वह रोई नहीं। भाई उस वह क्यों नहीं रोई? जिससे क्या हो कि यासुकी चान का जो कॉन्फिडेंस है वह कम नहीं हो। उसे डर था कि उसके रोने पर यासुकी चान भी क्या करेगा, रो पड़ेगा। उसने यासुकी चान का पोलियो से पिचकी और अकड़ी उंगलियों वाला हाथ अपने हाथ में लिया। उसने क्या किया, यासुकी चान का जो मतलब एक हिस्सा उसका पोलियो से ग्रस्त था पूरा, तो उसकी जो पोलियो से पिचकी और अकड़ी हुई जो उंगलियों वाला हाथ था अपने हाथ में लिया। उसने खुद के हाथ से वह बड़ा था, उसके खुद के हाथ से बड़ा था, उंगलियां भी लंबी थी। देर तक तोतो चान उसका हाथ थामे रही। तब बोली, तुम लेट जाओ, मैं तुम्हें पेड़ पर खींचने की कोशिश करती हूँ। वह क्या कहती है कि तुम तो लेट जाओ इधर सीढ़ी की तरफ, मैं तुम्हें पेड़ की तरफ खींचने की कोशिश करती हूँ। उस समय द्विशाखा पर खड़ी तोतो चांद द्वारा यासुकी चांद को पेड़ की ओर खींचते अगर कोई बड़ा व्यक्ति देख लेता तो वह जरूर डर के मारे चीख उठता, क्योंकि उसमें दोनों के लिए ही क्या था, बहुत बड़ा रिस्क था। उसे वे सब जोखिम उठाते ही दिखाई देते, उसे वे दोनों जो सच में जोखिम उठाते हुए दिखाई देते। पर यासुकी चांद तो तोतो चांद पर पूरा भरोसा, यासुकी चांद जो है उसको तोतो चांद के ऊपर पूरा भरोसा था कि वह मुझे गिराएगी नहीं, और खुद भी यासुकी चांद के लिए भारी खतरा उठा रही थी। वो तोतो चांद जो है खुद भी तो यासुकी चांद के लिए भारी खतरा उठा रही थी, खुद भी पीछे गिर सकती थी। उसने अपने नन्हे हाथों से वह पूरी ताकत से यासुकी चांद को खींचने लगी। बादल का बड़ा सा टुकड़ा बीच बीच में छाया, मतलब धूप हो रही थी ना, कड़कती धूप हो रही थी, तो बादल का जो एक बड़ा टुकड़ा बीच बीच में छाया करके उन्हें कड़कती धूप से बचा रहा था। काफी मेहनत के बाद दोनों आमने सामने पेड़ की द्विशाखा पर थे। तो बहुत मेहनत करने के बाद में दोनों जो है आमने सामने बैठे हुए थे। पेड़ की जो दो शाखाएं निकली हुई थी, द्विशाखा थी, उस पर बैठे हुए थे। पसीने से तरबतर अपने बालों को चेहरे से हटाते हुए तोतो चांद ने सम्मान से झुककर कहा, जैसे ही वह पेड़ पर पहुंच गए यासुकी चांद, तो पसीने से भर चुकी थी तोतो चांद। अपने बालों को चेहरे पर से हटाते हुए तोतो चांद सम्मान से झुक करके क्या कहती है, मेरे पेड़ पर तुम्हारा स्वागत है। यासुकी चांद से क्या कहती है वह कि मेरे पेड़ पर तुम्हारा स्वागत है। यासुकी चांद डाल के सहारे खड़ा था, कुछ झिझकता हुआ सा मुस्कुराया, कुछ झिझकता हुआ सा मुस्कुराता है। उसने पूछा, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? ये वहाँ की एक भाषा थी ना, क्या था, जब भी कोई किसी के पेड़ पर चढ़ता है तो क्या पूछता था, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ। आपके आ जाए कि जब भी किसी को किसी पेड़ पर चढ़ना होता था तो क्या पूछता था वो, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? तो यासुकी चांद ने भी ऐसे ही पूछा कि क्या मैं अंदर आ सकता हूँ। उस दिन यासुकी चांद ने दुनिया की एक नई झलक देखी जिसे उसने पहले कभी भी नहीं देखा था। तो ऐसा होता है पेड़ पर चढ़ना। यासुकी चांद क्या कहता है कि ऐसा होता है पेड़ पर चढ़ना। यासुकी चांद बहुत अधिक खुश होता है। बड़ी देर वह पेड़ पर बैठे बैठे इधर उधर की गप्पे लड़ाते रहे। मेरी बहन अमेरिका में है, वो क्या कह रहा है, यासुकी चांद बता रहा है अब कि मेरी बहन जो है अमेरिका में है। उसने बताया है कि वहाँ एक चीज़ होती है टेलीविज़न। पहले पुराने ज़माने में टेलीविज़न नहीं होते थे भारत में, तो उस समय बता रहा है कि भारत में या जापान में कहीं भी जापानी की भाषा, जापानी का दिया हुआ है ना ये, तो वहाँ जापान में भी टेलीविज़न नहीं थे। सबसे पहले टेलीविज़न कहाँ आया था? अमेरिका में। तो वो बता रही है कि मेरी बहन अमेरिका में है, उसने बताया कि वहाँ एक चीज़ होती है टेलीविज़न। यासुकी चांद उमंग से भरा हुआ बहुत ही उत्सुक होकर के बता रहा था। वह कहती है, मतलब उस यासुकी चांद की बहन क्या कहती है कि वह जब वह जापान में आ जाएगा, जब वह टेलीविज़न जापान में आ जाएगा तो हम घर बैठे बैठे ही सुमो कुश्ती वगैरह देख सकेंगे। हम घर बैठे बैठे ही उस टेलीविज़न में से सुमो कुश्ती वगैरह देख सकेंगे। वह कहती है कि टेलीविज़न क्या होता है, एक डिब्बे जैसा है। ये सारी बातें कौन बता रहा है? यासुकी चांद की बहन यासुकी चांद को बताती है, और यासुकी चांद किसको बता रहा है? तोतो चांद को बता रहा है कि मेरी बहन ऐसे ऐसे कहती है कि अमेरिका में एक चीज़ होती है टेलीविज़न, जो कैसा है, जब वह जब वह टेलीविज़न जापान में आ जाएगा तो हम घर बैठे बैठे ही सुमो कुश्ती देख सकेंगे। और टेलीविज़न कैसा है, एक डिब्बे के जैसा होता है। तोतो चांद उस समय यह बात तो नहीं समझ पाई, तोतो चांद यह बात बिल्कुल भी नहीं समझ पाई कि यासुकी चांद के लिए जो कहीं भी दूर तक चल भी नहीं सकता था, घर बैठे चीज़ों को देख लेने में कैसे क्या अर्थ होंगे। अर्थात वापस देखना, तोतो चांद उस समय यह तो नहीं समझ पाई कि यासुकी चांद के लिए जो कहीं भी दूर तक चल नहीं सकता था, घर बैठे चीज़ों को देख लेने के क्या अर्थ होंगे। अर्थात दूर तक वो कहीं नहीं जा सकता था, कुछ भी चीज़ नहीं दे सकता, देख सकता था। तो अगर उसको घर बैठे ही कुछ देखने को मिल जाता है तो उसके लिए क्या अर्थ होगा, मतलब कितना अधिक महत्वपूर्ण होगा, ये बात तोतो सान नहीं समझ पा रही थी। वह तो यह सोचती रही, वह तो यही सोचती रही कि सुमो पहलवान घर में रखे किसी डिब्बे में कैसे समा जाएंगे। भाई जैसे उसकी यासुकी चांद की बहन ने बताया कि डिब्बे जैसा होता है टेलीविज़न, तो उसमें सुमो कुश्ती घर पे देख सकते हैं। तो तोतो चांद जो है बहुत ज़्यादा जिज्ञासु होकर के क्या सोचती है कि जो सुमो पहलवान हैं वो घर रखे किसी डिब्बे में कैसे समा जाएँगे कि वो डिब्बे में से दिखाते रहेंगे। उनका आकार तो बड़ा होता है, पर बात उसे बहुत ही क्या लगी, लुभावनी लगी, अच्छी लगी कि कैसे भी मतलब घर बैठे हम सुमो कुश्ती देख पाएँगे। क्यों? उन दिनों टेलीविज़न के बारे में कोई जानता भी नहीं था। पहले पहल यासुकी चाँद ने तोतो चाँद को उसके बारे में बताया था। मतलब टेलीविज़न के बारे में कोई भी नहीं जानता था। सबसे पहले किसने बताया था? यासुकी चाँद ने ही तोतो चाँद को बताया था। यासुकी चाँद को कैसे पता चला? क्योंकि उसकी बहन अमेरिका में रहती थी और सबसे पहले टेलीविज़न कहाँ आया था? अमेरिका में आया था। पेड़ मानो गीत गा रहे थे और दोनों बेहद खुश थे। पेड़ों पर बैठे हुए ऐसे लग रहा था मानो पेड़ गीत गा रहे हैं और यासुकी चाँद और तोतो चाँद दोनों बहुत ही अधिक खुश लग रहे थे। यासुकी चाँद के लिए पेड़ पर चढ़ना चढ़ने का ये पहला और अंतिम मौका था। यासुकी चाँद के लिए पेड़ पर चढ़ने का ये क्या था? पहला और अंतिम मौका था। इस तरह से अंत में तोतो चाँद ने बहुत अधिक प्रयत्न करके, मेहनत करके यासुकी चाँद को पेड़ पर चढ़ा ही दिया। और पेड़ पर चढ़ने के बाद में कैसा अनुभव होता है, वहाँ पर कैसे कैसे हम दृश्य देख सकते हैं, वो चीज़ें उसने यासुकी चाँद को महसूस करवाई। इस तरह से ये दोनों दोस्तों के बारे में बहुत ही अच्छी एक कहानी है, संस्मरण है। इसके लेखक कौन थे? तेत्सुको कुरियानगी। लेखक कौन है? तेत्सुको कुरियानगी इसके लेखक हैं। हिंदी में अनुवाद इसका किसने किया था? पूर्वा याज्ञिक कुशवाहा ने इसका हिंदी में अनुवाद किया था, याद रख लेना। एक बार इस पा, पूरे पाठ के बारे में हम वापस पढ़ लेते हैं कि तोतो चाँद जो है विश्व के एक साहित्य, विश्व साहित्य एक अमूल्य निधि है, जो मूलतः किस भाषा में लिखी गई है? जापानी भाषा में लिखी गई एक पुस्तक है तोतो चाँद साहित्य है, जो किस भाषा में लिखा गया है? जापानी भाषा में लिखा गया है। और जो हमारा ये पाठ है अपूर्व अनुभव, ये इसी पुस्तक तोतो चाँद में से लिया गया है। इसका अनुवाद जो है विश्व की कई भाषाओं में हो चुका है। यह एक अद्भुत पाठशाला और उसमें पढ़ने वाले बच्चों की कहानी है, जिनके लिए रेल के डिब्बे कक्षाएँ थी, गहरी जड़ों वाले पेड़ पाठशाला का गेट था, शाखा बच्चों के खेलने के कोने थे। इस अनोखे SCHOOL के SCHOOL के संस्थापक कौन थे? कोया बाशी इसके संस्थापक थे। लेखिका जो स्वयं है वह इस SCHOOL की क्या थी? छात्रा थी। तेत्सुको कुरियानगी कौन है? लेखिका है, जो स्वयं इस SCHOOL की छात्रा थी, इसलिए उन्होंने अपनी पुरानी यादों को इस पुस्तक में उतारा है। उन्हीं के बचपन के अनुभवों पर आधारित पुस्तक है तोतो चाँद का ये अंश अपूर्व अनुभव। ठीक है, इस तरह से आज ये हमारा पाठ पूरा होता है। कल हम इसके क्या करेंगे, आगे के वीडियो जब भी होंगे तो हम इसके क्या करेंगे, प्रश्नोत्तर करेंगे। ठीक है, धन्यवाद।